मुद्दा और आपके साथ मैं हूँ अर्पिता आर्या। सबसे पहले बात राजस्थान की। राजस्थान में जारी सियासी घमासान के बीच स्पीकर की ओर से दिए नोटिस के खिलाफ सचिन पायलट गुट की याचिका पर सुनवाई शुरू हो चुकी है। राजस्थान हाईकोर्ट की जयपुर बेंच में सचिन पायलट समेत 19 विधायकों की याचिका पर सुनवाई हो रही है। विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने विधायकों को दल बदल कानून और पार्टी व्हिप के उल्लंघन पर नोटिस दिया था, जिसके खिलाफ पायलट गुट ने गुरुवार को याचिका दायर की थी। पिछली सुनवाई में पायलट की ओर से सीनियर वकील हरीश साल्वे और मुकुल रोहतगी ने पैरवी की थी। वहीं विधानसभा अध्यक्ष की ओर से अभिषेक मनु सिंघवी ने पैरवी की थी। साल्वे और रोहतगी अपना पक्ष रख चुके हैं, जबकि अभिषेक मनु सिंघवी की जिरह शुक्रवार को अधूरी रह गई थी। सिंघवी आज दलील देंगे कि नोटिस देना स्पीकर के अधिकार क्षेत्र में है। भवानी हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। भवानी, साढ़े दस बजे दरअसल ये सुनवाई शुरू होनी थी, थोड़ी देर पहले हुई है ये सुनवाई शुरू।
देखिए अर्पिता, पहले इसलिए शुरू हुई है कि अभिषेक मनु सिंघवी ने कोर्ट से रिक्वेस्ट की थी कि उनको कुछ काम है बाद में, इसलिए सुनवाई पहले शुरू की जाए। साढ़े दस बजे नॉर्मली शुरू होती है और उससे पहले आज सुनवाई शुरू हो गई है। अब अभिषेक मनु सिंघवी ने पक्ष रखना शुरू कर दिया गया है। हालांकि दो और पिटीशन लगाई गई है पक्षकार बनने के लिए, जिन पर भी फैसला होना है। वो स्वतंत्र पिटीशन है जिसमें कहा गया है कि ये जो दल बदल कानून को लेकर जो शेड्यूल टेन का मसला है उसको कोर्ट देखे कि जिससे कि विधायक दल बदल नहीं कर पाए। लेकिन जो अभिषेक मनु सिंघवी तर्क रख रहे हैं वो सबसे बड़ा, वो ये कह रहे हैं कि ये पूरा मसला विधायकों के व्हिप के उल्लंघन का मामला है ही नहीं। वो ये कह रहे हैं कि ये शेड्यूल टेन के क्लॉज टू ए का मामला है जिसमें विधायकों के व्यवहार से जुड़ा हुआ मामला है कि अगर विधायक कहीं पर भी, चाहे वो सदन से बाहर हो, वो अगर ऐसा कोई व्यवहार करते हैं जिससे लगता है कि वो पार्टी छोड़ना चाहते हैं, जिससे लगता है कि वो दल बदल करना चाहते हैं, भले ही वो दल बदल नहीं करें, भले ही वो किसी पार्टी के मंच पर नहीं हो, तो पर भी तो भी उन पर दल बदल कानून या एंटी डिफेक्शन लॉ लागू होता है। इस बात पे सीपी जोशी की ओर से ये कहा जा रहा है। तो अब जो पूरा पूरी जो कोर्ट के अंदर आज की बहस है वो इसी के इर्द गिर्द रहेगी। दूसरी तरफ जब ये वापस उनको जब मौका मिलेगा तो उनकी ओर से कहा जा रहा है कि इस बात का पक्ष रखा जाएगा कि ये जो नोटिस दिया गया है सिर्फ व्हिप के उल्लंघन का मामला है और व्हिप के उल्लंघन का अधिकार नोटिस देने का स्पीकर को इसलिए अधिकार नहीं है कि असेंबली के अंदर ऐसी कोई मीटिंग नहीं हुई है, ऐसा कोई असेंबली में बिल नहीं आया जिस पर वो अनुपस्थित रहे। ये बार एक किसी घर और होटल के अंदर मीटिंग से जुड़ा हुआ मामला जिसमें स्पीकर का अधिकार क्षेत्र नहीं है, अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर काम किया। जी अर्पिता।
हम्म, भवानी, जरा एक स्थिति क्लियर कीजिएगा। दल बदल और जो व्हिप का मामला, व्हिप के हिसाब से यानी जो इन लोगों को बुलाया गया था, जो बाकी विधायक थे, सचिन पायलट थे, दो बार मीटिंग रखी गई, उसमें उनको बुलाया गया, विधायक दल की मीटिंग में वो पहुंचे नहीं। लेकिन ये दल बदल फिलहाल अभी तो ऐसा कुछ स्थिति वहां पर कहीं दिख नहीं रही है कि किसी ने कहीं किसी और पार्टी को ज्वाइन किया हो। इस दल बदल में किस तरीके की जिरह वहां पर शुरू हुई है इसको लेकर?
देखिए, दल बदल के अंदर, क्योंकि इससे पहले शुक्रवार को भी यही पक्ष हरीश साल्वे और मुकुल रोहतगी ने रखा। उन्होंने कहा कि न तो उनके जो विधायक है उन्होंने किस दल बदल किया, न किसी पार्टी के मंच पर नजर आए, न उन्होंने ऐसा कोई बयान दिया जिससे कि दल बदल कानून की धारा के अंदर आता है।
हम्म
लेकिन जो सीपी जोशी के लॉयर है अभिषेक मनु सिंघवी, वो कह रहे हैं कि दल बदलना जरूरी नहीं है, व्यवहार भी इंपॉर्टेंट है। वो कह रहे हैं कि व्यवहार उनका ऐसा था जिससे लग रहा है कि वो दल बदल कर रहे हैं। जी।
ठीक है भवानी, आप नजर बनाए रखिए। फिलहाल ये सुनवाई शुरू हो चुकी है और अपडेट के लिए भवानी का रुख हम करते रहेंगे। इधर देश भर में कोरोना के मामले बढ़कर अब 11 लाख के आंकड़े को पार कर चुके हैं। पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा 40,425 नए कोरोना मरीज सामने आए, तो वहीं पिछले 24 घंटे में कोरोना की वजह से छह सौ इक्यासी लोगों की मौत हुई है। ये आंकड़ा भी निश्चित तौर पर बहुत ज्यादा है। इसके साथ ही कोरोना की वजह से मौत का आंकड़ा सत्ताईस हजार चार सौ संतानवे के पार पहुंच चुका है। तो एक दिन में चालीस हजार से ज्यादा नए मरीज सामने आए हैं। अच्छी बात यह है कि रिकवरी रेट थोड़ी बढ़ रही है, बासठ प्रतिशत से ऊपर रिकवरी रेट हो चुकी है देश में, जिसकी वजह से ऐसा माना जा रहा है कि स्थिति थोड़ी बेहतर है। लेकिन जो 24 घंटे में नए नए रोज बढ़कर आंकड़े सामने आ रहे हैं वो जरूर चिंता पैदा कर रहे हैं।